Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. आज हम करेंगे class 11th के account N3 का chapter 9 जिसका नाम है books of original entry, journal के practical question का solution number 28. जी दोस्तों, आज हम solution number 28 करेंगे, इससे पहले solution number 27 तक मैं आपको करा चुका हूँ. मैं आपको suggest करूँगे, यदि अभी तक आपने मेरी पिछली वीडियो नहीं देखी है, तो आप एक बार वो वीडियो देख लें, link आपको इस वीडियो के description में पुराइड हो जाएगा, नहीं तो आप मेरी चैनल की playlist में जाएगे, तो आपको proper order में सारी वीडियो अविलेब प्रेटर्न और लोसेश, यह आपके increase हो जाएगे, परेटीकल रचेश को डेविट कर दीजे, और यह आपके decrease हो जाएगे, परेटीकल रचेश को डेविट कर दीजे, आपकर एक और चीच समझे, कि जब भी एक अकाउंटनेंस की practical question करें ना, अपने आपको एजन करने में कोई भी प्रोब्लम नहीं होगी, क्योंकि ऐसा करने से अब पता चल जाएगा कि क्या चीच increase हो रही है, क्या चीच को डेविट करना और क्या चीच को डेविट करना है, तो पहले transaction का रही है, जो कि April 1st हो हुई है, purchase good for one lap from Manoj and avail discount of 10,000, तो purchase करिये business में, Manoj दे, कहीं अइन बरकी से चीच करें तो मानेंकि अधार में purchase करें और जिसमें में 10,000 का क्या मिला है, discount मिला है, तो यह जो 10,000 रुपीज है यह है यह हमे are jum क्योंकि क्येंट कि चैशन को फिस्सकान इसके बाद amount की column में लिखिए 90,000 debit side 90,000 credit side 90,000 क्यूंकि one lucky goods से 10,000 का trade discount मिला है तो 90,000 आपको लिखना है तो next transaction में क्या हुआ है paid amount due to manoj by check and avail discount of 2500 तो अब जो manoj को हमने 90,000 देने थे हमने दे दिये जिसमें discount receive हुआ है 4500 का अब हमने cash payment करें तो हमने cash discount receive हो गया है तो इसकी जो general entry होगी हो किस तरीकर से होगी यह दिखेगा अब क्या हुआ है कि हमारे liability क्या होगी हमारे liability कम होगी तो particular जिसको debit करेंगे मतला manoj को debit करेंगे manoj debit discount हमें मिला to discount receive account to bank account check के through payment किये इसलिए आपको bank account लिखना होगा देना था manoj जी को में 90,000 हमें discount मिला 4,500 रुपीज का तो हमने bank के तुर कितना दिये 85,500 रुपीज दिये इसके बाद आप इसकी narration लखें अब करते है transaction no.3 जो कि है cash रुपीज 5,000 paid to desai and discount allowed by him 200 so same वही चीज है कि फिर से हमने अपने creditor को payment करी है तो payment कैसे करी है जैसाइए हमारा liability जैसाइए हमारा liability जो की कम होगी जैसाइए debit discount हमें receive to discount receive account to cash account क्यों cash में payment करी है तो हमें देना चाहिए था 5,200 हमें इतना देना चाहिए था हमें 200 रुपीज का discount मिल गया तो हमने कितना पे करें हमने 5,000 रुपीज पे करें इसके बाद आप इसकी narration लखें अब करते हैं next transaction जो कि cash रुपीज 10,000 receive from गोवर्धन and allow him discount 500 तो अब यहाँ पे बिजनस में sale हुई थी अब गोवर्धन हमारा debtor सा जिसमें payment करती यह payment करती बिजनस में cash आ गया और यहाँ पे हमने discount भी दिया इसको तो यहाँ पे जो इसकी general entry बनेगी इसकी उसे 10,000 रुपीज दिया है 500 इसको cash discount दिया है आप करते है next transaction next transaction है sold personal card of the proprietor 4 रुपीज 80,000 against check which was deposit into the firm bank account तो यहाँ पे क्या हुआ कि personal card बेचिये proprietor ने अपनी 80,000 रुपीज की यहाँ पे correction है capital increase कर लिए अपने तो इसकी general entry होगी पहला तो देखिये bank account increase हो जाएगा bank पे जो balance हा वो increase हो जाएगा दूसरा क्या हुआ होगा कि capital भी जो थी capital भी increase हो जाएगी क्योंकि उसने farm के bank में कराई है अपने personal bank account में नहीं कराई है which was deposited into a personal bank account तो यहां पे उसने personal bank account में पैसा ले लिया जो उसने कार बेची थी तो इसके हम कोई निष्टि पास निकरेंगे यह हमारी business related नहीं है तो यह नो एंटिए पास होगी इसमें आप mention कर देगा नो एंट्री अब इसकी करिया है next transaction जो की है sold goods to go rough costing बहुत समझने वाली entry है पहले इसको समझे कि trade discount तक समझेगा कि business में sale हुई है 1 lakh rupees की 40% का profit हुआ है उसके बाद हमने 10% trade discount दिया है तो इसको एक बार नरेशन सा समझ लेजिए working notes सा समझ लेजिए तो 1 lakh का 40% calculate करेंगे तो 40,000 आएगा मतलब कि यह हमें profit हुआ तो 1 lakh 40,000 हो जाएगा एड करके इस पर हमने 10% के trade discount दिया तो 14,000 आएगा एक्चल में जो sale हुई है वो ही है 1 lakh 26,000 की यह हमारी actual में sale हुई है तो simple सी इसकी general entry होगी कैसे general entry होगी इसकी गोरब debit तो गोरब वाने debtor साथ नहीं भी बात नहीं है और यह cash की तो माने की उधार में sale हुई है गोरब debit तो sales से काउंट एमान की column में लग दीए 1 lakh 26,000 debit side 1 lakh 26,000 credit side अब करते हैं इस entry को हमने तू पार्स में divide किया है अब यह कार्टे 3,000 not to be charged from him यह हमने अपने तरफ से कार्ट को चार्च हमने काया कि हम आपकी goods को आपके फोग तक पहुचा देंगे यह जो चार्ज है यह हमे वोरब नहीं नहीं दिया यह business ने उससे कहाया कि हम आपके अपने समान को आपके समान को आपकी खर्चते पहुशा देंगे यहां पर समझेगे इसे हम बोलते हैं कैरीच आउटवर्स तो इसकी जनल एंट्री होगी कैरीच आउटवर्स एकाउंट डेपिट क्योंकि हमारा खर्चा बढ़ गया तू कैश अकाउंट और दो रहा हमारा कै तो हमने ओडर प्लेस किया है रूद्र एंट कंपनी से 40,000 के कुछ को और परचेस किया है जिसमें इस एंट को देखे कैसे करना है क्योंकि परचेस हुई है बिसमें परचेस कर रही है परचेस का यहां पर किस तरीके से लिखेंगा आपको यह देखा मिजने वाली बात है आ क्या प्रका पर है प्लेखेंगे अब एंट एड भांट सुच्परोश आपकर चेकाउंट तो दोस्तो आज के लिए इतना ही, I hope you like this video, if you like this video, please do subscribe this channel, thanks for watching.